सभी शिक्षार्थियों को नमस्कार। व्यवसाय अध्ययन के संगठन भाग दो में मैं ज्योति कौशिक मेनन आप सभी का स्वागत करती हूँ। पिछली कक्षा में हमने पढ़ा था कि संगठन की संरचना क्या होती है। संगठन की संरचना से तात्पर्य एक संगठनात्मक संरचना से है, जिसमें कि संगठन के ढांचे में प्रबंध के स्तरों को निश्चित किया जाता है। आज हम पढ़ेंगे कि संगठन क्या, संगठन की संरचना क्या करती है। यह व्यक्तियों, कार्य एवं साधनों के बीच संबंध को स्पष्ट करती है। साथ ही साथ इसकी आवश्यकता क्यों है, ताकि संगठन की संरचना संप्रेषण का प्रवाह सुचारू रख सके और एक अच्छा नियंत्रण स्थापित हो सके। आइए आज के विषय की तरफ हम बढ़ते हैं और संगठनात्मक संरचना के प्रकार जानते हैं। पहला है क्रियात्मक संरचना और दूसरा है प्रखंडीय या फिर प्रभागीय संरचना। यह बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है जो आज हम आपके समक्ष डिस्कस करने वाले हैं। क्रियात्मक संगठन ढांचा। क्रियात्मक अर्थात क्रिया के आधार पर तैयार किया गया ढांचा। अधीनस्थों द्वारा किए जाने वाले कार्य के आधार पर जो संगठन ढांचा तैयार किया जाता है उसी को हम कार्यात्मक ढांचा कहते हैं। इस प्रकार के ढांचे में उन सभी कार्यों को, उन सभी जॉब्स को जिनकी प्रकृति एक जैसी होती है, एक समूह में एकत्र करता, करते हैं, जिसे कार्य कहते हैं। जैसे कि सभी वाणिज्य के विद्यार्थी एक ही कक्षा में रखे जाते हैं, विज्ञान के विद्यार्थी एक समूह में और कला के, कला वर्ग के जो विद्यार्थी हैं वो एक समूह में रखे जाते हैं, ताकि उनकी जो पढ़ाई है वो सुचारू रूप से हो सके। इसी प्रकार व्यवसाय के अंदर भी जो एक ही तरीके के कार्य होते हैं उन्हें हम एक समूह में रखते हैं और इसी को क्रियात्मक ढांचा कहते हैं, जो कार्य के आधार, आधार पर वर्गीकृत होता है। इसी प्रकार अन्य कार्यों का भी निर्माण होता है, जैसे कि उत्पादन, मानवीय संसाधन, नवाचार और वित्त इत्यादि। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में उत्पादन से संबंधित सभी कार्य सम्मिलित होते हैं, इसलिए उसका विभाग अलग बनाया जाता है। मानवीय संसाधन अर्थात ह्यूमन रिसोर्स जिसे हम कहते हैं, तो उससे संबंधित एक अलग जो है विभाग तैयार होता है। ये सभी विभाग या कार्य एक समन्वयकर्ता अध्यक्ष को रिपोर्ट करते हैं, जिसे कि सामान्यतः प्रबंधकीय निर्देशक, सीईओ इत्यादि के नाम से जाना जाता है। आप देखेंगे कि उपलब्ध विभिन्न व्यवसायों में अल विभिन्न प्रकार की क्रियात्मक संगठन ढांचे आप देख सकते हैं।
इसके बाद हम कार्यात्मक ढांचे के लाभ को जानने का प्रयास करेंगे। जब हम कार्य के आधार पर वर्गीकरण करते हैं तो फिर हम पुराने वाले पिछली जो हमने विषय में डिस्कस किया था कि विशिष्टीकरण जो है वो आता है। जब हम एक ही कार्य को बार बार करते हैं तो विशिष्टीकरण जो है वो आता है। तो ये व्यवसायिक विशिष्टीकरण लाने के लिए कार्यात्मक ढांचा जो है बहुत ही फायदेमंद होता है। इससे मानव शक्ति का कुशलतम या पूर्ण प्रयोग भी होता है। ये प्रबंधकीय तथा संचालन संबंधी कौशल को भी बढ़ाते हैं, जिससे कि हमें लाभ मिलता है, हमें मतलब व्यवसाय को। क्योंकि जब एक ही प्रक्रिया को, एक ही कार्य को बार बार किया जाता है तो कार्य को गलत करने संबंधी जो एक्सपेक्टेशंस हैं, पॉसिबिलिटीज़ हैं, वो कम हो जाती हैं। समान कार्यों के कारण नियंत्रण नियंत्रण एवं समन्वय भी संभव हो पाता है। अब हम जानेंगे कि कार्यात्मक ढांचे के और कौन से लाभ हैं। जब हम एक ही कार्य को बार बार करते हैं तो फिर हम पुनरावृत्ति, रिवीजन या बार बार रिपीटिशन जो है वो नहीं करते। इसलिए जब हम रिपीटिशन नहीं करते तो जो लागत है वो कम होती है और पैमाने को भी बचत जो है होती है, जिसका सीधा फ़ायदा व्यवसाय के लाभ के रूप में संस्था को होता है। इस कार्यात्मक ढांचे के माध्यम से कर्मचारियों का जो प्रशिक्षण है वो भी सरल हो जाता है, क्योंकि सिखाए जाने वाले कौशल का दायरा भी कम हो जाता है। जब हम छोटी सी चीज़ को करने वाले होते हैं, जब हमारा काम कम होता है, तब हम उसे बहुत बेहतर तरीके से कर पाते हैं। लेकिन जब हम बहुत सारी वैरायटी का काम करते हैं तो उससे हो सकता है कि वो कुशलता कार्य में ना आ पाए। कार्यात्मक ढांचे के माध्यम से यह सुनिश्चित किया जाता है कि अलग-अलग कार्य कार्यों पर पूर्ण ध्यान दिया जाए, जिस व्यक्ति को जो कार्य दिया जाए वो बेहतर तरीके से हो सके। कार्यात्मक ढांचे के फायदे नहीं, कुछ नुकसान भी हैं। तो आइए जानते हैं कार्यात्मक ढांचे के दोषों के बारे में। इस ढांचे में कार्यात्मक साम्राज्य का निर्माण होने लगता है, क्योंकि कार्य कार्यात्मक अध्यक्ष संगठन के उद्देश्यों के बजाय निजी उद्देश्यों पर भी जोर देने लगता है। इसमें समन्वय की समस्या आती है, क्योंकि कार्य के आधार पर बिल्कुल भिन्न भाग विभागों में जानकारी का आदान प्रदान करना कठिन हो जाता है। जैसे कि यदि विज्ञान के विद्यार्थियों को वाणिज्य के विद्यार्थी के साथ यदि आपस में कोई इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज करना हो, जानकारी का आदान प्रदान करना हो, तो वो मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वो एक दूसरे से मेल नहीं खाती हैं। इसीलिए अलग-अलग कार्य होने के कारण हर व्यक्ति अपने-अपने कार्य की जानकारी तो रखता है, लेकिन एक दूसरे से संबंध बनाने की जब बात आती है तो यह कार्यात्मक ढांचा कुछ फेल हुआ सा प्रतीत होता है। कार्यात्मक ढांचे में हितों का टकराव भी उत्पन्न हो जाता है, अर्थात जब दो अधिकारी अपने अपने ज्ञान में, अपने अपने कौशल में संपन्न होते हैं तो वो एक दूसरे से सुसंगत नहीं हो पाते और टकराव हो जाता है। और जब टकराव उत्पन्न होता है तो उत्तरदायित्व का बंटवारा स्पष्ट रूप से नहीं होता, क्योंकि यदि एक टेक्निकल काम, एक तकनीकी काम की जानकारी किसी व्यक्ति को है और दूसरे व्यक्ति को मार्केट की जानकारी है तो वो एक दूसरे के साथ तालमेल नहीं कर पाते। एक उदाहरण हम और ले लेते हैं कि यदि उत्पादन विभाग ने किसी मार्केटिंग विभाग को सेल के लिए, सेल्स डिपार्टमेंट के लिए बोला है कि भाई सेल्स जो है वो कम कर दी जाए क्योंकि प्रोडक्शन इतना नहीं हो पाएगा, जबकि जो मार्केटिंग डिपार्टमेंट है वो ये कह रहा है कि तुमने अपना टारगेट पूरा नहीं किया। तो दोनों अलग-अलग स्पेशलिस्ट हैं, अपने एरियाज़ के विशेषज्ञ हैं। उत्पादन विभाग अपनी जगह ठीक है और मार्केटिंग जो है विपणन विभाग वो अपनी जगह ठीक है, लेकिन एक दूसरे में तालमेल नहीं होता है। लेकिन जो कार्यात्मक ढांचा है इसका एक अन्य दोष ये भी है कि ये दृढ़ता लाता है, क्योंकि एक ही प्रकार के कौशल एवं ज्ञान होने के कारण लोगों में सीमित दृष्टिकोण बन जाता है, वो उतना ही सोचते हैं जितना कि उन्हें दिखाया जाता है। तो आपने कहानी सुनी होगी कि जब एक पक्षी एक पेड़ की डाल पर बैठा होता है तो वो ये सोचता है कि इतना सा ही है संसार। जब वो घोंसले के अंदर होता है तो घोंसले को अपना विश्व समझता है, घोंसले से टहनी पर आता है तो अपना विश्व समझता है, और टहनी से बाहर जब वो पेड़ की अलग-अलग शाखाओं पर जाता है तो उस पेड़ को ही अपनी दुनिया मान लेता है। लेकिन जब उसे उड़ना आ जाता है और पूरा देखता है कि वो आसमान है तो उसे उसका दायरा समझ में आता है। तो जब कार्यात्मक ढांचे की हम बात करें तो यहाँ पर उसे इस दृष्टि, इस दोष का सामना करना पड़ता है कि एक ही प्रकार के कौशल एवं ज्ञान के कारण उसका दृष्टिकोण जो है वो सीमित ही रह पाता है और जिसके कारण उसकी उच्च पदों पर पदोन्नति भी नहीं हो पाती है। अब हम देखते हैं कि कार्यात्मक ढांचा जो है कहाँ-कहाँ पर उपयोगी साबित होता है। तो जिस संस्था में एक ही उत्पाद बनाया जाता हो वो कार्यात्मक ढांचा उपयुक्त रहता है, क्योंकि वहाँ एक ही, जैसे मान लीजिए कि एक कार बनाने वाली फैक्ट्री है तो वहाँ पर कारों का ही निर्माण होता है। तो बाइसिकल जो है, मोटरसाइकिल यदि बनाने वाली फैक्ट्री है वो अलग है, तो उन्हें अपनी कार्य का पूरी तरह से ज्ञान होता है, तब कार्यात्मक ढांचा कुशल साबित होता है, उसकी उपयुक्तता यहाँ पर सार्थक होती है। इसके अलावा यदि कोई संस्था का आकार बहुत बड़ा है, विस्तृत है, तो उसके अंदर भी हमें कार्यों का विभाजन करना होता है। और बड़ी-बड़ी संस्थाएँ जहाँ पर बहुत बड़ा उनका आकार है वहाँ पर कार्य का विभाजन करना आवश्यक हो जाता है। इसी प्रकार जिन संस्थाओं में उच्च श्रेणी की विशिष्टता चाहिए, बहुत ही प्रकार का स्पेशलाइजेशन वहाँ पर चाहिए, उन संस्थाओं में भी कार्यात्मक ढांचा ही उपयुक्त होता है।
कार्यात्मक ढांचे की उपयुक्तता के बारे में यदि हम जानें तो एक ही उत्पाद वाली संस्था में कार्यात्मक ढांचा बहुत ही उपयुक्त होता है, क्योंकि एक ही कार्य को बार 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 करना होता है। जिस प्रकार कार बने, बनाने वाली संस्था में कार का उत्पादन यदि हो रहा है तो कार्यात्मक ढांचा बहुत ही उपयुक्त होता है। इसी प्रकार जिस संस्था का आकार बहुत ही बड़ा होता है, विस्तृत होता है, वहाँ पर भी कार्यों का विभाजन आवश्यक हो जाता है। जिन संस्थाओं में उच्च श्रेणी की विशिष्टता की आवश्यकता होती है, जैसे मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह होते हैं, तो वहाँ पर भी कार्यात्मक ढांचे की उपयुक्तता सार्थक होती है। जबकि दूसरा जो हमारा प्रभागीय या प्रखंडीय संगठन ढांचा होता है, अब हम उसके बारे में जानेंगे। प्रभागीय या संगठन ढांचे के तहत एक ऐसा ढांचा तैयार किया जाता है जिसमें समस्त संस्था को अलग-अलग व्यावसायिक इकाइयों या प्रभागों में बांट दिया जाता है, क्योंकि अलग-अलग ढांचा, अलग-अलग प्रभाग जो है इसमें होता है, इसीलिए इसको हम प्रभागीय ढांचा कहते हैं। प्रत्येक इकाई का एक प्रभागीय प्रबंधक होता है जो कि अपनी इकाई या प्रभाग के कार्य निष्पादन के लिए उत्तरदायी होता है। उदाहरण हम किसी फैक्ट्री का लें, किसी कंपनी का लें, तो जैसे कि मारुति, तो वो टू व्हीलर और फोर व्हीलर्स दोनों बनाती है। तो टू व्हीलर्स और फोर व्हीलर्स, द्विपहिया वाहन और चार चौपहिया वाहन जो होते हैं, उसके लिए अलग-अलग डिवीज़न की जो है वो आवश्यकता होती है। प्रत्येक प्रभाग अपने आप में बहुविभागीय होता है, क्योंकि प्रत्येक प्रभाग के अंतर्गत बहुत से विभाग होते हैं, जैसे कि उत्पादन, विपणन, वित्त, क्रय इत्यादि, जो कि मिलकर समान लक्ष्य की प्राप्ति के लिए कार्य करते हैं। तो प्रभागीय विभाग जो होता है, प्रभागीय संगठन ढांचा जो होता है, उसके प्रभाग में आत्म संयम होता है, क्योंकि अपनी उत्पाद श्रृंखला में वो एक प्रोडक्ट, एक उत्पाद जो बनाते हैं, उसके साथ साथ दूसरा उत्पाद, दूसरा यदि कार्य उनका ठीक हो गया तो तीसरा उत्पाद जो है वो बनाते हैं। आपने महसूस किया होगा कि एक कंपनी एक ही प्रोडक्ट, एक उत्पाद नहीं बनाती है, वो अलग-अलग उत्पादों का निर्माण करती है। तो हर एक प्रभाग में कार्यात्मक ढांचा तो होता ही है, परंतु प्रभाग के हिसाब से कार्यात्मक ढांचा भी अलग-अलग हो सकता है। हर प्रभाग एक लाभ केंद्र के रूप में काम करता है और वो अपने लाभ हानि के जिम्मेदार स्वयं होते हैं। प्रभागीय ढांचे के लाभों के बारे में आइए जानते हैं। पहला, प्रभागीय अधिकारी उच्च पदों के लिए तैयार हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें हर कार्य का जो है अनुभव प्राप्त हो जाता है। डिवीज़न, डिवीज़न मतलब होता है एक प्रभाग पूरा, तो उसमें जब पूरी जानकारी उनको हर कार्य की हो जाती है, वो हर प्रकार की कौशल उनके अंदर आ जाते हैं, इसलिए ऊंचे पदों पर उनकी जो उपस्थिति है वो सुनिश्चित हो जाती है। इसमें उत्तरदायित्व निर्धारित करने में भी मदद मिलती है, क्योंकि प्रभागीय अध्यक्ष जो होता है वो अपने प्रभाग से संबंधित प्राप्तियों, लागतों एवं लाभों के लिए भी जिम्मेदार हो जाते हैं।
प्रत्येक प्रभाग एक स्वायत्त इकाई के रूप में कार्य करता है, जिससे तीव्र निर्णय लेने में भी सहायता मिलती है। मतलब वो अपने विभाग का पूरा मालिक है, जैसा वो डिसीजन लेना चाहे, निर्णय लेना चाहे वो ले सकता है, उसे किसी दूसरे व्यक्ति से पूछने की आवश्यकता नहीं होती, जिसके कारण तीव्र निर्णय लिए जा सकते हैं। इससे संस्था के विस्तार और विकास में भी मदद मिलती है, क्योंकि बिना किसी पुराने प्रभाग के कार्य में बाधा डाले भी नए प्रभाग को जोड़ा जा सकता है। तो इस तरह से प्रभागीय ढांचे के लाभ जो है हमने जाने। अब हम जानते हैं प्रभागीय ढांचे के कुछ दोषों के बारे में। कोष आवंटन को लेकर विभिन्न प्रभावों में टकराव उत्पन्न हो सकता है, क्योंकि हर प्रभाग दूसरे को नुकसान पहुंचाकर अधिक कोष प्राप्त करना चाहता है। क्योंकि जब एक ही संस्था होती है तो उस संस्था के पास जितने भी फंड्स होते हैं उनमें से हर विभाग अपने लिए ज़्यादा फंड्स जो है वो प्राप्त करना चाहता है। इससे क्या होता है कि लागतें बढ़ जाती हैं, क्योंकि हर प्रभाग में प्रयासों का दोहराव होता है। हर डिवीज़न में आपको हर प्रभाग में अलग-अलग जो लागत है वो लगानी पड़ती है। हर विभाग को अपनी अपनी जो खर्चे हैं वो करने हैं और सेम एक जैसी चीज़ों पर जो है खर्चे किए जाते हैं, जिसके कारण लागत बढ़ जाती है। जो प्रभाग विकसित हो जाते हैं उनके प्रभागीय प्रबंधक बहुत ताकतवर हो जाते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति वो अपने आप को बड़ा महसूस करता है, अपने आप को सक्षम महसूस करता है, अब दूसरों के मन में हीन भावना उत्पन्न हो जाती है इसके कारण, और परिणाम स्वरूप जो संस्थागत निर्णयों को अपने पक्ष में जो है वो जब शक्तिशाली हो जाते हैं तो वो अपने पक्ष में प्रभावित करने लग जाते हैं और ये सब जो हैं संगठन के हितों को नुकसान पहुंचाते हैं। तो हर कार्यात्मक ढांचा हो या प्रभागीय ढांचा हो, अपनी अपनी उसकी उपयुक्तता होती है। हमने पिछले उसमें कार्यात्मक ढांचे की उपयुक्तता को पढ़ा था। अब हम जानते हैं कि किस प्रकार प्रभागीय ढांचा कहाँ-कहाँ पर उपयुक्त होता है। जब किसी संस्था के पास बहु उत्पाद श्रृंखला होती है, जैसे कि एक संस्था जो है वो खाने पीने का सामान भी बना रही है और, और जो है आपने देखा होगा अलग-अलग कंपनी, किसी का भी आप एग्जांपल ले लें, जिसमें नेस्ले का एग्जांपल लें तो वो मैगी भी बना रही है, बिस्किट भी बना रही है, दूध भी बना रही है, तो अलग-अलग प्रकार के उसके उत्पादन हैं। तो उस संस्था के लिए प्रभागीय ढांचे की जो उपयुक्तता है वो बढ़ जाती है। जहां संगठन विकास कर रहा हो और स्तर जोड़े जा रहे हों, वहां पर भी प्रभागीय ढांचे की उपयुक्तता बढ़ जाती है। जब एक व्यवसाय छोटा होता है तो वो एक ही उत्पाद श्रृंखला पर कार्य करता है, परंतु यदि वह विकसित होना चाहता है, अपने विकास वृद्धि के लिए उसे अलग-अलग जो उत्पादन है वो अपने साथ जोड़ने हों, तो उस स्तर पर जब अलग-अलग प्रोडक्ट रेंज जो है वो जोड़ता चला जा रहा हो तो उसके लिए प्रभागीय ढांचा ही उपयुक्त रहता है। इन दोनों में हम अंतर जो है वो जान लेते हैं कि प्रभागीय ढांचे और कार्यात्मक ढांचे में क्या फ़र्क है। तो सबसे पहले फ़र्क है रचना के आधार पर। रचना जो होती है वो कार्यों पर आधारित होती है और प्रभागीय ढांचे में जो रचना है वो उत्पादन रेखा पर आधारित होती है तथा कार्यों द्वारा समर्थित होती है। विशिष्टीकरण यदि हम जानें तो कार्यात्मक संगठनात्मक रचना में कार्य का विशिष्टीकरण किया जाता है, जबकि विभागीय में उत्पाद विशिष्टीकरण होता है। उत्तरदायित्व यदि हम देखें तो किसी भी विभाग पर उत्तरदायित्व निर्धारित करना कार्यात्मक संगठनात्मक संरचना के लिए कठिन होता है, जबकि विभागीय में निष्पादन के लिए उत्तरदायित्व निर्धारित करना आसान हो जाता है, सुगम हो जाता है। प्रबंधकीय विकास के आधार पर देखें तो कार्यात्मक संरचना कठिन होता है, क्योंकि प्रत्येक कार्यात्मक प्रबंधक को उच्च प्रबंध को सूचित करना होता है कि उसने क्या किया या क्या नहीं किया, जबकि विभागीय संरचना में प्रबंधकीय विकास का कार्य सरल होता है। स्वायत्तता, स्वतंत्रता और अनेक कार्य पूरे करने के कारण प्रबंधकीय विकास में भी उसे सहायता मिलती है। लागत की बात करें तो कार्यों की पुनरावृत्ति न होने के कारण यहाँ पर मितव्ययी होता है कार्यात्मक संरचना, क्योंकि वो अलग-अलग कार्य नहीं करती है, एक ही जैसे कार्य को करती है, तो कार्य को पुनरावृत्ति नहीं होती है। जबकि विभागीय संरचना में विभिन्न विभागों में पुनरावृत्ति होने के कारण ये थोड़ा सा महंगा होता है। सामंजस्य के आधार पर देखें तो जो कार्यात्मक संरचना होती है वो बहु उत्पादों कंपनियों के लिए बहुत ही कठिन होती है, लेकिन विभागीय संरचना सामंजस्य बनाने के हिसाब से सुगम हो जाती है, क्योंकि किसी विशेष उत्पाद से संबंधित सभी कार्य एक ही विभाग में एकीकृत होते हैं। तो शिक्षार्थियों, आज हमने जाना कि किस प्रकार कार्यात्मक संरचना और विभागीय संरचना में संगठनात्मक संरचना का जो विभागीकरण है वो होता है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको यह विषय भली प्रकार से समझ में आया होगा। आपसे मिलेंगे अब हम अगले अंक में, जिसमें हम जानेंगे कि संगठन का प्रकार कैसा होता है, औपचारिक एवं अनौपचारिक संगठन के बारे में हम जानेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि दिया गया वक्तव्य आप सबको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले अंक में। धन्यवाद।